Hello good morning friends, कैसे हैं आप सभी? मैं हूं हरबीर सिंह, स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने स्टडी चैनल स्टडी 24 Official में। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहां पर आपको सारी चीज़ें जेन्युइन मिलेंगी। और अगर आप टीचिंग लाइन से हैं तो ये चैनल आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो साथियों, आज हम बात करते हैं MCD PRT DSSB। तो Candidates की क्या मांग है, आप देख रहे हैं कुछ Candidates सिलेक्ट हो गए हैं, कुछ सड़कों पर उतर आए हैं। तो मैंने ये जानना चाहा कि उन Candidates की मांगे क्या है। हालांकि जो मेरा विचार था नॉर्मलाइजेशन गलत तरीके से हुआ है, तरीका उनका साइंटिफिक हो सकता है, लेकिन बच्चों के साथ कुछ इनजस्टिस हुआ है, क्योंकि काफी अच्छे मार्क्स लेने वाले Candidates भी इस कंपटीशन से बाहर हो गए हैं। तो मैंने ये जानना चाहा कि Candidates की और क्या मांगे हैं, तो आप चौंक जाएंगे कि क्या मांगे हैं उनकी। तो सबसे पहले मांग ये कि नॉर्मलाइजेशन जो प्रोसेस इन्होंने किया है वो दोबारा हो, अच्छे तरीके से हो, क्योंकि जो ये तरीका है Candidates को बिल्कुल समझ नहीं आया है। जिनका सिलेक्शन हुआ है उनके लिए तो बहुत अच्छी बात है, जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ है उनके लिए बहुत गलत कम नॉर्मलाइजेशन हुआ है। तो भी Candidates की क्या मांग है वो मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहले नॉर्मलाइजेशन दोबारा हो। नॉर्मलाइजेशन का जो तरीका बताया वो क्या बताया कि 30 वाली शिफ्ट में क्या है कि सबसे पहले जो रिपीटेड क्वेश्चन उन्होंने बनाए हैं, सबसे पहले 30 वाली शिफ्ट में कोई रिपीटेड क्वेश्चन नहीं है। और ये बात आप भी समझ रहे होंगे, 30 वाली शिफ्ट में कोई रिपीटेड क्वेश्चन कैसे हो सकता है। अगर एग्जाम पहली ही शिफ्ट में तो रिपीटेड क्वेश्चन क्या होता है ये तो सब समझते हैं। रिपीटेड मतलब जो क्वेश्चन रिपीट हुए हैं 30 वाली शिफ्ट में तो कोई क्वेश्चन मतलब पहली बार आया है तो वो रिपीट कैसे हो गया, नंबर वन। तो उनकी डिमांड है कि ये रिपीटेड क्वेश्चन के नाम पे जो गलत हुआ है, ये 30 वाली शिफ्ट में कोई रिपीटेड क्वेश्चन नहीं है, उनको जो 30 वाली शिफ्ट है उन Candidates को मार्क्स मिले प्लस में, रिपीटेड क्वेश्चन की जगह रिपीटेड क्वेश्चन है नहीं कोई, तो जितने क्वेश्चन है जो उनके मार्क्स आए हैं उनमें कुछ मार्क्स प्लस करके उनको दिए जाएं, जिससे जो Candidates एबल हैं उनका सिलेक्शन हो सके। इसके बाद दूसरी बात आती है 13-14 वाली। आप रख सकते हैं कि 13 और 14 वालों के या तो मार्क्स डिक्रीज कर सकते हैं कुछ, या सेम टू सेम रख सकते हैं। इसके बाद बात आती है 28 वाली शिफ्ट की, तो यही डिमांड उन्होंने 28 वाली शिफ्ट में करी है कि कुछ के मार्क्स बहुत ज्यादा बढ़ा दिए, कुछ के बहुत ज्यादा घटा दिए, तो ये चीजें गलत हैं। इसके बाद साथियों दूसरी मांग जो मैंने उनसे पूछी, तो दूसरी मांग ये थी कि जो वैकेंसीज है, टोटल वैकेंसीज, उनको शिफ्ट में डिवाइड कर दीजिए, मतलब चार जगह डिवाइड कर दीजिए, 1000 प्लस वैकेंसीज डिवाइड हो जाएंगी हर शिफ्ट में। उसके बाद सिंपल तरीके से ना कोई रिपीटेड क्वेश्चन हटाने की जरूरत, ना कुछ हटाने की जरूरत, आराम से सिलेक्शन हो जाएगा, कैसे भी आप सिलेक्शन करें। तो ये तरीका मुझे भी बहुत अच्छा लगा। इसके बाद उनकी जो डिमांड है कि जो नॉर्मलाइजेशन हुआ है हमें ओएमआर दी जाए सबसे पहले, और वैकेंसी को कुछ टाइम के लिए होल्ड किया जाए, क्योंकि ये नहीं कि हमें जस्टिस ना मिले और सारा काम आप कर दें। हालांकि साथियों एक बात और आई है, जो डीएसएसबी का सिस्टम है थोड़ा अच्छा नहीं लगा, क्योंकि Candidates को ओएमआर सीट जरूर मिलनी चाहिए, डाउनलोड होनी चाहिए। कोई भी वैकेंसीज होती हैं, एग्जाम होते हैं तो ओएमआर सीट आ जाती है। एसटेट सीटेट के आपने एग्जाम दिए होंगे। अब बात आती है कि आपने कौन सा किया है। अब आप देखते होंगे, एग्जाम देते होंगे तो वहां पे क्या होता है कि आप अपने एग्जाम पेपर पे जो क्वेश्चन पेपर है उस पे टिक भी नहीं कर सकते। अब आपके पास क्या प्रूफ है कि आपने कौन सा किया है, आपने ए बी सी डी कौन सा किया, आपके पास क्या प्रूफ है। तो ये बात बिल्कुल सही है कि Candidates को ओएमआर सीट जरूर मिलनी चाहिए। अब Candidates को क्या पता कि उनके साथ गलत हो रहा है, सही हो रहा है, तो ये सारी चीजें भी गलत हैं। इसके बाद उनकी और डिमांड है कि अगर ये सारी चीजें नहीं होती हैं, अगर ये सारी चीजें नहीं होती हैं तो एग्जाम रद्द होना चाहिए, और रद्द होने के बाद डीएसएसबी एग्जाम को कंडक्ट ना करे। हम इसके खिलाफ आवाज उठाएंगे, डीएसएसबी एग्जाम कंडक्ट ना करे, डीएसएसबी एग्जाम कंडक्ट नहीं कर पा रहा है, बच्चों को जस्टिस नहीं मिल पा रहा है। केवीएस में कितने लाख बच्चे होते हैं, उनका एग्जाम एक दिन में हो सकता है, तो डीएसएसबी में क्यों नहीं हो सकता? तो ये क्वेश्चन सोचने वाला है। और साथियों आप लोगों की राय जो भी है आप कमेंट करके जरूर बताएं। तो ये सारी डिमांड है जो Candidates चाहते हैं, और मुझे लगता है कि ये डिमांड कहीं ना कहीं उनकी सही है, क्योंकि जिनके साथ इनजस्टिस हुआ है वो Candidates, क्योंकि आप लोगों को क्या लग रहा है, जो सिलेक्टेड है उनको क्या लग रहा है, जो एबल है, जिनके अच्छे मार्क्स आए वो तो किसी भी कंडीशन में सिलेक्ट हो जाएंगे, लेकिन जिनको अनवांटेड एडवांटेज मिला है वो चीज गलत है। तो साथियों उम्मीद यही है कि सारी चीजें आप लोगों के साथ अच्छी हों। और हालांकि मैं आपको बताता हूं कि आप लोग आपस में ये नहीं कि कोई एनिमीज हैं सब, मैं आपको बता देता हूं काफी ऐसे फ्रेंड्स हैं उनकी दोस्ती में भी दरार आ चुकी है डीएसएसबी की वजह से। तो मैं चाहता हूं कि सब चीजें अच्छी हों, और ये सारी चीजें डीएसएसबी ने क्रिएट करी हैं, आप आपस में आर्ग्यूमेंट ना करें, कल भी जो मैंने देखा था। तो साथियों उम्मीद ये है सारी चीजें अच्छी होंगी। Good bye, take care, thank you, जय हिंद, वंदे मातरम।